YouTube channel parikshasahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए यहाँ पर जो हम अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी जो कर रहे हैं, हम RPSC library की हम तैयारी कर रहे हैं, रिटो की हम तैयारी कर रहे हैं, जिसमें हम डेली अपना जो है मॉक टेस्ट लगा रहे हैं। Library के मॉक टेस्ट हम यहाँ पर अपने लगा रहे हैं। डेली एक मॉक टेस्ट आपको मिलता है। तो चलिए अपनी जो तैयारी है वो अच्छे से हम यहाँ पर अपनी कर रहे हैं। नेक्स्ट, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, चैनल से जुड़ने के लिए आपको चैनल को Subscribe करके रखना है। YouTube channel parikshasahpathi को आप Subscribe करके रखें। इसके साथ साथ आपको टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना है, जहां पर आपको मॉक टेस्ट की या फिर जो आपकी क्लास होती है, वीडियो जो आपको मिलती है, उसकी जो पीडीएफ होती है वो सभी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। चाहे फिर वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के हो या फिर आपके जो टेस्ट चलते हैं उनकी वो आपकी पीडीएफ हो, वो सभी के सभी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाली है। तो आपको टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करके रखना है। चलिए अब हम चलते हैं अपने मॉक टेस्ट की ओर। सबसे आज जो हम मॉक टेस्ट अपना लगाने वाले हैं, ये मॉक टेस्ट नंबर 26 है। 25 तक ऑलरेडी हम यानी 25 मॉक टेस्ट हम ऑलरेडी यहाँ पर लगा चुके हैं। सारे मॉक टेस्ट आपको देखने हैं, एक एक क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है। चलिए फर्स्ट अपने क्वेश्चन की ओर यहाँ पर हम बढ़े। पहला जो क्वेश्चन हमारा आता है, फर्स्ट क्वेश्चन की ओर अपना बढ़ते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following library service is finished in a very short time in a moment of in a moment if possible. Question में पूछा गया है कि निम्न पुस्तकालय सेवाओं में से कौन सी सेवा है या सर्विस है जो बहुत ही कम समय में कंप्लीट हो जाती है, फिनिश्ड हो जाती है या फिर पूरी हो जाती है। यदि संभव हो तो एक क्षण में, यदि पॉसिबल हो तो वो शॉर्ट टाइम में ही आपकी, यानी इन कुछ ही मोमेंट में, क्षण में वो आपकी कंप्लीट हो जाती है। ऑप्शन ए डॉक्यूमेंटेशन सर्विस, प्रलेखन सेवा। Option B long range reference service, दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। Option C short range reference service, अल्पकालीन या त्वरित संदर्भ सेवा। Option D all of these, ये सभी। तो कौन सा क्वेश्चन, कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा ये आपको बताना है। 10 सेकंड का आपको टाइम मिलेगा। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। 10 सेकंड आपको दी गई है जिसमें आपको बताना है कि which of the following library service is finished in a very short time in a moment if possible. तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट है? क्वेश्चन फर्स्ट का आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका शॉर्ट रेंज रेफरेंस सर्विस, अल्पकालीन त्वरित संदर्भ सेवा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
तो कौन सी पुस्तकालय सेवाओं में से कौन सी सेवा है वो अल्पकालीन या फिर शॉर्ट रेंज रेफरेंस सर्विस आपकी है। ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन आता है, question number second, newspaper clipping is a type of dash information service. समाचार पत्रों की कतरन डैश सूचना सेवा का एक प्रकार है। तो कौन सी सूचना सेवा का वो एक प्रकार है वो आपको बतानी है। ऑप्शन ए एंटीसिपेटरी अग्रिम सेवा, option B responsive, option C on demand यानी मांग करने पर, ऑप्शन डी रेट्रोस्पेक्टिव पूर्व प्रभावी। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो न्यूज़पेपर क्लिपिंग है वो एक यानी इज़ अ टाइप, वो किस तरह का, किस प्रकार का है, डैश इंफॉर्मेशन सर्विस, कौन सी सूचना सर्विस है, सेवा है। तो दस सेकंड यहाँ पर आपको दिए गए हैं, आपका टाइम स्टार्ट हो गया है। क्वेश्चन सेकंड का यानी समाचार पत्रों की जो कतरन है वो डैश सूचना किस प्रकार की सूचना सेवा का एक प्रकार होता है वो आपको बताना है। तो किस प्रकार की सूचना सर्विस है, इंफॉर्मेशन सर्विस का टाइप है। आपका टाइम समाप्त हुआ। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा एंटीसिपेटरी यानी अग्रिम सेवा। कौन सी सर्विस, एंटीसिपेटरी सर्विस या फिर अग्रिम सेवा या सर्विस। इसका राइट आंसर जो है आपका ऑप्शन ए, क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अब हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है। अगर आपको library science की बुक अगर आपको चाहिए तो आप परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, a computer that connects one network to another for the purpose of file transfer is known as. File प्रसारित करने के उद्देश्य से एक कंप्यूटर द्वारा एक नेटवर्क को अन्य से जोड़ने को का, अन्य से जब हम उसे जोड़ते हैं तो उसको पूछा गया है कि उसको क्या कहा जाता है। Option A search engine, search engine हो गया। ऑप्शन बी है highway, option C gateway, option D superway. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में दस सेकंड आपको दी जाएगी आंसर बताने के लिए। आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। दस सेकंड के अंदर आपको जो है अपना आंसर देना है। क्वेश्चन थर्ड का राइट आंसर क्या है कि फाइल प्रसारित करने के उद्देश्य से एक कंप्यूटर को जब दूसरे यानी एक नेटवर्क को अन्य नेटवर्क से जब हम जोड़ते हैं तो उससे जोड़ने को क्या कहा जाता है, जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है या फिर जो उसका पर्पज़ है वो क्या कहा जाता है। आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। राइट आंसर यहाँ पर आपका है गेटवे। क्या बोला जाता है उसको? गेटवे बोला जाता है। ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्थ।
क्वेश्चन फोर्थ है, which one is not a internet protocol. इनमें से कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल नहीं है? तो आपको बताना है कि जो चार ऑप्शन आपको नीचे दिए गए हैं, इन ऑप्शनों में से कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल आपका नहीं होगा। जो नहीं है वही आपको बताना है। चार ऑप्शन में से तीन जो होंगे वो इंटरनेट प्रोटोकॉल आपके हैं, लेकिन जो चौथा ऑप्शन यानी जो तीन से अलग होगा, डिफरेंट होगा, वही आपको चुनना है जो इंटरनेट प्रोटोकॉल आपका नहीं है। Option A UDP, option B TCP IP, option C ASCII, option D FTP IP. ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। तो आपको यहाँ पर बताना है ऑप्शन आपको कि कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल आपका नहीं है। आपका जो टाइम है वो स्टार्ट हो चुका है, दस सेकंड आपको दी जाती है हर क्वेश्चन के बाद में आंसर बताने के लिए। तो जल्दी से अपना जो आंसर है वो बताइए। क्वेश्चन फोर्थ का जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, जो इंटरनेट प्रोटोकॉल आपका नहीं है। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल देखिए, सबसे पहले कौन कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे जो इंटरनेट प्रोटोकॉल है वो कौन कौन सा होता है। तो यूडीपी जो है ये आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल है। दूसरा ऑप्शन ऑप्शन बी है टीसीपी आईपी, ये भी इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। ऑप्शन सी ASCI, ये आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल नहीं होता है। ऑप्शन डी FTP IP, ये आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल है। और क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया, नोट इंटरनेट प्रोटोकॉल, जो इंटरनेट प्रोटोकॉल आपका नहीं है। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल कौन सा नहीं है, ASCII आपका नहीं है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है अब हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। क्वेश्चन फिफ्थ में पूछा गया है the full name of OSI in network is. Full name यानी पूरे जो फुल फॉर्म है, किसकी फुल फॉर्म पूछी गई है, OSI की फुल फॉर्म यहाँ पर आपसे पूछी गई है। तो नेटवर्क में किसमें, जो नेटवर्क में OSI होता है उसका पूरा नाम क्या है, या फिर OSI की जो फुल फॉर्म है वो आपको बतानी है। ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है। OSI की फुल फॉर्म क्या होती है, OSI का कंप्लीट नाम क्या होता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है open source interconnection, option B open software interconnection, option C open system interconnection, option D old source interconnection. तो चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए, चारों ऑप्शन के आपको यहाँ पर आंसर, आपको चार ऑप्शन आपको है, तो चारों ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट आंसर है, OSI की जो फुल फॉर्म है वो आपको चुननी है। दस सेकंड आपको दी गई है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। क्वेश्चन फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या है, OSI का पूरा नाम क्या होगा?
चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, जो ओ एस आई की फुल फॉर्म है, ओ से आपका ओपन हो गया, एस से आपका सिस्टम है और आई से आपका इंटरकनेक्शन है। तो राइट आंसर हो जाएगा open system interconnection. Option C जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका है, open system interconnection. Option C question fifth का राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अब हम अपने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो PARIKSHA SAHPATHI आपका चैनल है ये आपको क्या क्या फ्री अवेलेबल कराता है। तो फ्री यहाँ पर क्या क्या आपके लिए है, फ्री आपको क्लासेस मिलती है, उसके साथ साथ फ्री प्रैक्टिस टेस्ट भी आपके कराए जाते हैं, फ्री मॉक टेस्ट आपके है, जैसे कि अभी आप मॉक टेस्ट करो ये बिल्कुल आपके लिए फ्री आपका है, जिसके साथ साथ आपको पीडीएफ भी दी जाती है। बुक अगर आपको चाहिए सीटेट की तो निन्यानवे रुपये में आपको बुक मिल जाएगी, उसके नोट्स आपको मिल जाएंगे। सौ रुपये में यूजीसी नेट की आपको बुक यहाँ पर मिल जाएगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। तो यहाँ पर सबसे इजी यानी अवेलेबल क्या है आपके सबसे सस्ते आपको यहाँ पर मिलने वाला है। ये आपका बाय का लिंक है, अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो इस लिंक से आप परचेज़ कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन सिक्स में पूछा गया the Babbage is analytical engine was proposed in. Babbage का विश्लेषणात्मक इंजन प्रस्तावित किया गया था। तो जो बेबेज है उसका जो एनालिटिकल जो इंजन था वो प्रपोज किया गया था। तो कब प्रपोज किया गया था, वो ईयर कौन से है जिसमें वो प्रपोज किया गया था? Option A 1835 AD, option B 1836 AD, option C 1832 AD, option D AD जो है 1830। तो कब वो आपका एनालिटिकल जो इंजन है वो प्रपोज किया गया था या फिर प्र-, प्रस्तावित आपका किया गया था। ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट है, वो ईयर आपके लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए 10 सेकंड आपको दी गई है, जल्दी से अपना आंसर बताइए कि बेबेज का जो एनालिटिकल जो इंजन था वो कब प्रस्तावित किया गया था। चलिए इसमें कोई सी भी जो ईयर है आपके, कोई सी भी ईयर आपको यहाँ पर आपको नहीं दी गई है, तो वो ईयर जो है वो यहाँ पर आपको नहीं दी गई है क्वेश्चन सिक्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब आता है क्वेश्चन नंबर सेवन है। क्वेश्चन सेवेंथ है कि RAM of a computer is the dash. RAM computer की एक डैश है। जो रैम कंप्यूटर आपका है वो एक क्या है? ऑप्शन ए रैम क्या है आपका? रैम की जो फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी आपकी होती है। ऑप्शन ए है primary memory, option B secondary memory यानी द्वितीय स्मृति, ऑप्शन सी टर्शरी मेमोरी तृतीयक स्मृति, option D all of these ये सभी। तो रैम कंप्यूटर की डैश है, तो रैम कंप्यूटर के डैश कौन सी मेमोरी आपकी है ये आपको बताना है। चलिए 10 सेकंड मिली है आपको, जल्दी से बताइए कि जो रैम की है, रैम कंप्यूटर की कौन सी मेमोरी है। 10 सेकंड में आपको जो है अपना आंसर देना होता है, कौन सी मेमोरी है ये आपको बताना है।
रैम की फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसमें जो इसका जो रैम कंप्यूटर की जो मेमोरी होती है वो प्राइमरी मेमोरी होती है, प्राथमिक या फिर मुख्य स्मृति, मेन मेमोरी जो होता है वो आपकी रैम ही होती है। ऑप्शन ए जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, computer can be used for. Computer किसके लिए प्रयोग किया जाता है? जो कंप्यूटर है वो किसके लिए यहाँ पर यूज़ किया जाता है, प्रयोग किया जाता है? Option A computing, option B word processing, option C storing document, प्रलेखों के संग्रहण, option D all of these, ये सभी। तो 10 सेकंड में आपको यहाँ पर राइट आंसर देना है कि कंप्यूटर किसके लिए प्रयोग किया जाता है, computer can be used for. 10 second आपको दी गई है, जल्दी से अपना रा, रा, जो है आंसर आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर चुनना होता है। चार ऑप्शन में से कौन सा यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि कंप्यूटर जो है वो यूज़ क्यों किया जाता है, किसके लिए यूज़ किया जाता है। चलिए आपका जो टाइम है वो समाप्त हुआ। तो कंप्यूटर जो है वो हम यूज़ किस किस के लिए करते हैं? कंप्यूटिंग के लिए करते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन है वर्ड प्रोसेसिंग, उसके लिए भी हम यूज़ करते हैं। ऑप्शन सी है स्टोरिंग डॉक्यूमेंट, ये भी करेक्ट है। और option D all of these, यानी तीनों जो ऑप्शन है ये आपके करेक्ट है। तो ये सभी ऑप्शन डी जो होगा यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लास्ट सेकंड क्वेश्चन हमारा बचता है आज के मॉक टेस्ट का। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which of the following is the heart of computer. निम्न में से कंप्यूटर का हृदय कौन सा है? तो इसमें से आपको चुनना है कि जो कंप्यूटर का जो हार्ट है वो कौन सा होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको पता होना चाहिए जब आप कंप्यूटर का यूज़ करते हैं कि कंप्यूटर का जो हार्ट है वो कौन सा है, या कंप्यूटर का हार्ट किसको कहा जाता है। तो कंप्यूटर का जो हार्ट होता है वो किसको बोला जाता है? ऑप्शन ए है RAM, option B A L U, option C C P U, option D micro processor. तो इसमें बताना है कि कंप्यूटर का जो हार्ट होता है या फिर हार्ट ऑफ कंप्यूटर किसको बोला जाता है। दस सेकंड आपको मिली है, जल्दी से अपना राइट आंसर बताइए कि कंप्यूटर का जो हार्ट है वो किसको बोला जाता है। दस सेकंड आपको दी गई है, चलिए जल्दी से अपना राइट आंसर बताइए। आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। तो कंप्यूटर का जो हार्ट है वो किसको बोला जाता है? सभी को आपको पता होगा सीपीयू। सीपीयू जो होता है वो हार्ट ऑफ कंप्यूटर होता है। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज की मॉक टेस्ट का हमारा question number ten, which of the following group has formed e Shodh Sindhu consortia. निम्न में से किस समूह के संयोजन से ई शोध सिंधु कंसोर्शिया का निर्माण हुआ? तो जो कंसोर्शिया है उसका जो निर्माण हुआ ये यहाँ पर पूछा गया है।
Option A UGC Infonet DLC analyst and indexed AICTE, option B Shodhganga analyst and indexed AICTE, option C Shodhgangotri analyst and indexed AICTE, option D UGC Infonet DLC DelNet and INFLIBNET. तो 10 सेकंड में आपको राइट आंसर यहाँ पर बताना है। आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है कि निम्न में से कौन सा समूह या कौन सा ग्रुप है जिसके संयोजन से ई शोध सिंधु कंसोर्शिया का निर्माण हुआ था या फिर वो उसका जो है फॉर्म्ड हुई थी। तो कौन सा है? आपका जो टाइम है वो समाप्त हुआ। राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा UGC Infonet DLC analyst and indexed AICTE, option A correct answer है। क्वेश्चन नंबर 10 का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका लास्ट क्वेश्चन था आज के मॉक टेस्ट का। आपको मॉक टेस्ट कैसा लग रहा है ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना है। Thank you.